ओके, हेलो डियर स्टुडेंट्स, आजे आपने बात करीशू, डिकंपोजीशन रियक्शन ओफ फेरस सल्फेट, अन्ये जे एक्सपेरिमेंट जे, ये हुँ तमने प्रेक्टिकली पंग बतावेश, सवती पहला तो, फेरस सल्फेट मेंज फेसोफोर, अगर फेरस सल्फेट ना क्रिस्टल्स ने तमेज हेरे, हीट आप हो जो, देन इट प्रोड्यूसीज, फेरिक ओक्साइड, सल्फर डायोक्साइड और सल्फर ट्रायोक्साइड, हवे आया रियक्शन ना द्यूरिंग, जे सल्फर डायोक्साइड अन्ये सल्फर ट्रायोक्साइड, आप बनने गैसीज चे प्रोड्यूस थाई, येनो जन्रली नेचर, एसिडिक नेचर होई अन्य जे एसिडिक नेचर नहीं जो आपने प्रोपर्टी चेक कर भी होई तो ए प्रोपर्टी ब्ल्यू लिटमस पेपर थू चेक करी शक्ते है Fe2O3 that means ferric oxide अन्य ए जे ferric oxide प्रोड्यूस थासे एनो कलर वाइट कलर है तो आजे reaction जे ए हवे आपड़े practical त्रूप समझे Hello dear students आजे आपड़े वाद करी शूँ फेरस सलफेट नी decomposition reaction एटले के भिगटन प्रक्रक्निया फेरस सलफेट एटले के FeSO4 हवे आ FeSO4 ना क्रिस्टल्स ने जे आपड़े गरम करिये जी त्यारे तेनी अंदर decomposition reaction थाई अने तेमा की Fe2O3 एटले के फेरिक ओक्साइड प्लस सलफर डायोक्साइड अने सलफर ट्रायोक्साइड एवा harmful gases release हाई तो हवे एए प्रेक्टिकल त्रू आपड़े जोई ले एए उप्रांत फेरस सलफेट ना जे क्रिस्टल्स होई एनो कलर नियर अबाउंट ग्रिनीश कलर जे होई त्यार हवे या ग्रिनीश कलर जे जे एने जियारे आपड़े हीट करी शोई त्यारे एनो कलर चेंज थाई अने के वो थाश तेनी बाद करी एक टेस्ट्यूब नी अंदर हमारी पास है फेरस सलफेट ना क्रिस्टल्स होई एनों हीट आपड़े तो हम आपड़ी पास है फेरस सलफेट इटले के फे ये सो फोर जे इन्हें आपड़े हीट आपीस होई आप फेरस सलफेट ना क्रिस्टल्स इन्हें हूँ हीट आपीस इटले इन्हां कलर माद चेंज इस आउसे आप रियेक्शन ना दूरीग फेरस सलफेट तो एनुझे कनवर्जन जे एकनवर्जन फेरिक ओकसाइड माद आजे इन अदिशन तो दिस इट आपसाइड ना पोर दिस इस रूफर दियोकसाइड और सल्फर द्योकसाइड गैसे and this sulfur dioxide and sulfur trioxide gases are harmful okay you can see the sulfur dioxide and the sulfur trioxide gas okay you can observe that in the test tube the sulfur dioxide and sulfur trioxide and the sulfur dioxide is acidic in nature and the test which you can do you can do blue litmus paper through to test the river okay now you can check the color it is white color and now white color